इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी हम लाइव जाएं आपके पास लाइव नोटिफिकेशन आए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके और मेरे चैनल Tech With Krrish में। दोस्तों आज की इस Video में हम बात करेंगे कि कैसे हम अपने YouTube channel पे Social Media links को ऐड कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, YouTube पे हम दो तरीकों से Social Media links ऐड कर सकते हैं, जिसमें से पहला तरीका है YouTube video के नीचे अपने सभी Social Media links को डालना। मतलब जब भी कोई आपकी वीडियो देखेगा तो वो अगर description आपकी चेक करेगा तो वहां पे वो सभी Social Media links देख सकता है और आपकी दूसरी सोशल मीडिया साइट्स पे भी विजिट कर सकता है। अब दूसरा तरीका है जिससे हम सोशल मीडिया लिंक अपने YouTube channel पे डाल सकते हैं, वो ये है कि डायरेक्ट YouTube channel पे अपने सोशल मीडिया लिंक्स को पुट करना। अब दोस्तों ये कहाँ पे होते हैं और कैसे हम अपने सोशल मीडिया लिंक्स को अपने चैनल पे लिंक कर सकते हैं, इसे समझाने के लिए मुझे आपको लेके चलना पड़ेगा अपनी मोबाइल स्क्रीन पे। तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पे। यहाँ मैं क्या करूँगा, अपना YouTube स्टूडियो खोल लूँगा। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना YouTube स्टूडियो खोल लिया है। यहाँ पे हम कोई भी वीडियो सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे हम वीडियो को एडिट करना शुरू कर देंगे। यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं description खुल गई है और यहाँ पे मैंने Facebook, Instagram, Twitter, TikTok सबके यहाँ पे मैंने लिंक डाले हैं। दोस्तों ये है पहला तरीका जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, वीडियो की description में अपने सोशल मीडिया लिंक्स डाल सकते हैं। यहाँ लिंक डालने के लिए मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए मुझे इंस्टाग्राम का लिंक डालना है, तो दोस्तों इंस्टाग्राम का लिंक लेने के लिए मुझे क्या करना होगा, मुझे दूसरा अकाउंट बनाना होगा इंस्टाग्राम पे और उस अकाउंट से मुझे अपना मेन अकाउंट खोलना होगा। जैसे ये मेरा मेन अकाउंट है Tech With Krrish, तो ऐसे आपका जो भी मेन अकाउंट है आपको वो खोलना होगा दूसरे अकाउंट से। और आप ऊपर देखेंगे टॉप राइट कॉर्नर पे तीन डॉट आपको दिखेंगे। यहाँ दोस्तों आपको कॉपी प्रोफाइल यूआरएल का ऑप्शन मिलेगा जिस पे आपको क्लिक कर देना है। इससे दोस्तों आपका लिंक कॉपी हो जाएगा। आप एक और तरीका यूज कर सकते हैं, वो ये है कि अगर आपको इंस्टाग्राम का लिंक डालना है तो आप वेबसाइट यूज़ करेंगे www.instagram.com/ जो भी आपके इंस्टाग्राम का यूज़र नेम है वो आप डाल देंगे। तो ऐसे आप क्या करेंगे, कोई भी लिंक यहाँ पे Facebook का, Twitter का, जो जो आपका यूज़र नेम है वहाँ पे वो आपको यहाँ पे डाल देना है। तो ऐसे आप description के नीचे अपने सोशल मीडिया लिंक्स ऐड कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करेंगे दूसरे तरीके की कि कैसे हम मेन YouTube चैनल पे अपने लिंक्स ऐड करें। उसके लिए दोस्तों आपको अपना YouTube चैनल खोलना पड़ेगा क्रोम ब्राउज़र में और आपको डेस्कटॉप मोड ऑन कर लेना है। यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने डेस्कटॉप साइट ऑन की है, तो आपको भी ये कर लेना है। अब दोस्तों हमें करना ये है, हमें यहाँ ऊपर टॉप राइट पे अपनी प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक करना है। यहाँ दोस्तों हमें क्या करना है, योर चैनल पे क्लिक करना है। योर चैनल पे क्लिक करते ही एक नया पेज खुल जाएगा जो कि आपको कुछ इस प्रकार दिखेगा। यहाँ दोस्तों आपको करना क्या है, आपको कस्टमाइज चैनल पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका पेज यहाँ पे खुल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकेंगे अबाउट यहाँ पे लिखा है, तो आपको क्या करना है, अबाउट पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर description है और नीचे यहाँ पे लिंक्स लिखे हैं। लिंक्स दोस्तों यहाँ पे मैंने Facebook, Twitter और Instagram का लगाया हुआ है। अब दोस्तों एग्जांपल के तौर पे अगर मैं अपने Instagram के लिंक पे क्लिक करूंगा तो यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे Instagram अकाउंट का लिंक खुल गया है, मतलब मेरा मेन Instagram खुल गया है। अब दोस्तों आपको ये लिंक कैसे लगाने हैं, यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं एक पेंसिल का निशान है, मतलब आपको यहाँ पे क्या करना है, एडिट पे क्लिक करना है। एडिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों कस्टमाइज्ड लिंक्स आ जाएंगे। यहाँ पे आपको क्या करना है, चूज कर लेना है कि आप कितनी चीज़ों के लिंक लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैंने पाँच क्लिक किया हुआ है। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे अगर आपको Facebook का लगाना है तो यहाँ पे आप Facebook लिखेंगे, Instagram, Twitter, जो जो आपको लगाना है वैसे आप नाम लिख देंगे और यहाँ साइड में आप उनके लिंक्स डाल देंगे। मतलब Facebook के आगे Facebook का लिंक, Instagram के आगे Instagram का लिंक। और ऐसे ही अगर आप चौथा भी ऐड करना चाहते हैं अपना कोई सोशल मीडिया अकाउंट, तो ऐसे आप यहाँ पे ऐड पे क्लिक करके अपने लिंक का टाइटल और यहाँ पे लिंक का यूआरएल क्लिक करके यहाँ पे आप डन पे क्लिक कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपके जितने भी लिंक्स हैं वो आपके मेन YouTube चैनल पे शो हो जाएंगे। अब दोस्तों इसका फ़ायदा ये है कि आपको वीडियो खोलने की ज़रूरत नहीं है किसी की, आप सीधा उनकी प्रोफाइल यानी YouTube की मेन प्रोफाइल पे जा सकते हैं और यहाँ से आप उनके लिंक्स पे क्लिक करके उनके सोशल मीडिया साइट्स पे भी जा सकते हैं। तो ऐसे आप अपने कोई भी सोशल मीडिया अकाउंट को अपने YouTube चैनल के साथ लिंक कर सकते हैं।
दोस्तों इससे होगा ये कि जब भी आपके चैनल पे ज़्यादा व्यूज़ आने शुरू हो जाएंगे तो इससे आपकी वीडियो के नीचे की description के थ्रू और आपके चैनल पे जो भी लिंक आपने दिए हैं, लोग क्या करेंगे, उन लिंक्स पे भी जाएंगे और आपके सोशल मीडिया साइट्स पे विजिट करेंगे। इससे दोस्तों आपके YouTube के साथ साथ आपका Instagram, Facebook या जो भी आप सोशल मीडिया लिंक डालेंगे वो भी बहुत ज़्यादा ग्रो करेगा। तो दोस्तों जब भी आप YouTube पे चैनल बनाएं, हमेशा याद रखें कि अपने सोशल मीडिया लिंक्स को YouTube से ज़रूर जोड़ें। इससे ना सिर्फ आपका YouTube चैनल ग्रो होगा बल्कि आपके दूसरे Instagram अकाउंट, Facebook अकाउंट यानी दूसरे सोशल मीडिया अकाउंट भी प्रमोट होंगे। तो दोस्तों आज की Video में बस इतना ही। आशा करता हूँ Video आपको आई हो पसंद। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और दोस्तों अगर आप देना चाहते हैं मुझे कोई भी सुझाव तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो अब लूँगा आपसे इजाज़त, मिलूंगा कल फिर एक नई Video एक नई अपडेट के साथ। तो चलता हूँ, जय हिंद और वंदे मातरम।